तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल करियर पॉइंट और लेटस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को दबाएं करियर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है मैं अन्सूल आज आपके लिए लेकर लेकर आया हूं तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम डेली के करेंट अफेर्स पढ़ते हैं सुबह 10 वजे हमारा लेक्चर आता है डेली करेंट अफेर्स का तो अगर आप चैनल पर नहीं है किया सबसे पहले जो इंडिया है उसने सेट अप किया है फर्स्ट कॉल ट्रेडिंग एक्सेंज और सेकंड न्यूज है मायू हुआ है किसके बीच में इंडिया और डैनमर्क के बीच में एनर्जी को अपरेशन को लेकर करके वर्ल्ड बैंक ने उनिशो प्जासर करोड का ल लंबारड के साथ एक है फस्त बेट काइं ट्रैवल इंसरेट से लाँज किया है जिसमें ड्मेस्टिक ट्रिप् के ऊपर अपको इंसोरेंस दिया जाएगा राइट पर साइकल ने पार्टर्शिप किया UNDP और HCCB के साथ एक्स न्यूज है इंडियन एंट्रपेनोर रजनीत रंजीत कुमार को होनर किया गया किसके साथ नासा डिस्टिंग्यूस्ट पॉब्लिक सर्विस मेडल के साथ एर फोर्स ने एक रस्क्यू पॉर्ड बनाया है आइसुलेट किया है एक नया कैपलर वन सिक्स्टी प्लैनेट और उसका एक कोई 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 456 इसे उत्राखंड से लेटेड उत्राखंड में जो गैरिसन है उसको एक समर कैपिटल की तरह डिक्लेर किया गया है उत्राखंड के दौरा नेक्स्ट फॉर्मर यूनिन वाटर रिसोर्स मिनिस सबसे पहले न्यूस है इंडिया टू सैट फर्स्ट कॉल ट्रेडिंग एक्सटेंज तो भारत जैसे कि आपको जानते है कि कोईले का तो सबसे बड़ा दूसरा बड़ा निया तक है तो इसमें जो पहला कॉल ट्रेडिंग प्लेटफोर्म है जो कि किसी ने किया है सापित किय है इंडिया ने स्थापित किया एक पहला कॉल ट्रेडिंग प्लेटफोर्म जिसमें की कॉल एक्चेंज के नाम पे चांद नाम से इसको जाना जाएगा इसमें क्या होगा कि जो बड़ी संख्यां में विकरेता हैं खरीदेने वाले हैं बेचने वाले हैं वह कुमोडरीटी के प्लेटफोर्म मिल जाएगा जिनके जहां पे जो खरीदने वाले हैं वह एक साथ आ सकते हैं यह क्या क्या है कि जो कोईला मंत्राल है उसने 11 जुन 2020 को यह इसके लिए उक्षन का क्या करेंगे उक्षन की निलामी निलामी शुरू करना का फैसला लिया है 11 जुन 2020 को है उसने जानकारी हमें दी है तो अभी कोईल इंडिया लिमिटिट ये जानने का है का है कोलकता में वेस्ट पंगाल में और इसके चेर्मन कम मैनेजिंग डिरेक्टर कोन है परमोध अगरवाल तो यह काफी इम्पोर्टेंट है कि अभी जैसे कि स्टोक एक्सेंज है उससे क क्या हुआ कि जो में पावर सेक्टर है उसमें स्ट्रेजिक इंटर्वेंशन के लिए आपस में राजनीतिक हस्तेव को बढ़ावा देने के लिए भारत के बीच में क्या हुआ है जिस पर की जो इंडिया है वह क्या है रिप resistant और इंडिया के बीच में पूच्जा को ल entrepreneurs का रीए कर करके जो स्थे इसंने किया है तो किसी ने साइन किया है या उसके से से कॉर साइन कीया है और यह विवसां पूरा नाम सपर नमौर के इंडिया यानि कि जो Denmark का Ambassador है इंडिया में है उन्होंने साइन किया है उनका नाम क्या है Freddie Swain तो ये दोनों का नाम काफी important है जो Secretary of Power Ministry है इंडिया में उनका नाम है संजीव नंदन सहाय और Ambassador है जो Denmark के इंडिया में Freddie Swain उन्होंने दोनों ने अकसर किया है इसके उपर और ये एनर्जी कोपरेशन को साइन किया है तो Ministry of State Power and New and Renewable Energy कौन है मिनिस्टर कौन है इसके पावर के राजकुमार सिंग और जो Ministry of Climate Energy and Utility Denmark में कौन है उनके मंतरी डैन जोर जोर जैंसन है उनका नाम एक्स न्यूज है World Bank ने क्या किया है 1950 करोड का लोन दिया है वस्ट बेंगाल को तो जो चीफ मिनिस्टर है वैस्ट मंगाल की कौन है ममताबनर जी तो तो म्हामता बेनोजी ने बलड़ बेंक बताया है कि जो वर्ड बैंक है उसने गरांट किया है एक लोन सो पचास रूपे करोड का तो उसके लिए जो टैक्लिंग कोरोनवारस तो कोको नभाइरस से लड़ने के लिए के लोन जारी हुआ है उन्निशो पचास करोड का ताकि ज तो उसको इंडस्ट्री जे इंडस्ट्री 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 को बढ़ावा देने के लिए उसको दुबारा से खड़े करने के लिए अपने पैर उपर कि 1100 करोड करोड के किया गया है जो लोन दिया गया है वर्ल्ट बैंक के द्वारा तो इसमें और जो बाकी का 850 क्रोड है इसके के उपर स्पेंड किया जाएगा जो वैसे सोशल वेलफेर स्कीम है जैसे कि गरेबों के लिए खानववाने का इंतजाम करना है या जो मजदूर ह रहे हैं बहुत जा रहे हैं उनके लिए रहने का जो गरीबी है पुरे वर्ल्ड चेखका हम क्या है कि मैनली जो गरीबी है पूरे वॉल्ड में उसको कैसे भाट इसको डिया को कर दिया था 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 कलकता के बारे में जडाना नहीं राजड़ा निका है कलकतान गावर्णंर जगदीब धनकड और चीफ मिनिस्टर भीम ए Sally इसमें कुछ national park है यह भी आपको कपता होना चाहिए यह भी काफी questions में पूछे जा सकते हैं बक्सर national park गोरुमारा national park नियोडा वैली नेशनल यह सारे national park काफी important है हम आपको करन्ट नियूज के साथ साथ स्टेटिक नियूज भी दे रहे हैं तो यह काफी important पढ़ जाता आपके लिए जो भी important exam है यह साथ स्टेटिक है और करन्ट अफेर की नियूज है वो काफी important रहती है तो वैस्ट जो नेशनल पार्क है उससे हर प्रमें एक नाएक कोशन जरूर आता ही आता है तो चलिए नेक्स्ट नियूज कि तरफ बढ़ते हैं नेक्स्ट नियूज किसके है और बिया ने और बिय पाहिटले बैंक से जने कुंदल रर वी कोशोड़ earning एकसेत्यान प्रमिन बैंक हमंग उनको शोड़कर के इन सप्पही निर्देश लागी हुआ नबाड की फूर्पम क्या है नेसरेंल बंक पॉर अग्रिकुल्टर और रूरल डाफ्मेंट और जो हाउसिंग один के नेनस्नल कम्पनीज होगी जो वी मतलब बेंकिंग से लेते जो भी मिन्तलब फाइनस का काम करते हैं दो नोन बैंकिंग नहीं है मतलब बैंकिंग वह अपना उसमें अकांट में सेविंग akkaount वेदा नहीं खुलवा सकती आपने में तो हाउसिंग फाइनस को और पर कंपनीज को साथ को सब को मिला करके गाइड लाइन डाज़ दारी कीगी है किसके दोबरा किसके लिए जो ड्राफ्ट करेंगे किसको एक फ्रेमवर्क ट्राफ्ट करेंगे इसके जो सेल ओफ लोन एक्सपोजर्स हैं और स्टेंडर्ड असे जिसके चेर्में कौन थे जिसके अदक्स कौन थे जो डॉक्टर हरस्वादन है हमारे हैं इल्थ मिनिस्टर उनको एक चेर्में बनाया गया था और एक टास्क प्र्स भी गठिट की गी थी जो की डेवलपमेंट ऑफ सेकंड़री मार्केट को डेवलप करने के लिए बनाए लोंस के लिए तो उसको चेर किसने के था जो यह है इसका नाम है थौर्थला नरायान स्वामी मनोहरन किया देख्सतामीन उने क्या किया था एक और कोमेटी नाइगी तो उसमें क्या गया था कि जो यह प्रेमवर्क ड्राफ्ट के जो है जो हैड़कोटर है मुंबई में महराश्ट्रा में और जो फॉर्मेशन हुआ था एक अपरल 1935 गूह हुआ था था कि जो दूसरे बैंक है उस टाइम पर प्राइवेट पैंक काफी हावी हो गए थे तो उनके उपर जैसे के कंट्रोल पूरे कंट्री में कंट्रोल हो एक सेंट्रल बोडी का तो इसके लिए अर्बेगा गठन किया गया था जो हिल्टन यंग कमिशन के के पूरे इंडिया में तो इसकी फ्रमेशन इती एक अपराइल 1935 को और गवर्नर को नहीं के चल रहे हैं और डिप्टी कवर्नर के बारे में वे आपको पता होने चाहिए चारी जिप्टी कवर्नर होते हैं पहला है बीबु परसाद कानून गो इसको बीपी कानून गो भी कहत फॉरता पात्रा माइकल पात्रा कहते हैं सिदे Turns अंको और capitalist को है पोजिशन होते हैं में ऐसमें वह ऊथ है पहन का पॉइंटमेट अभी नहीं हुआ है तो नेक्स्ट दिशित अब पर ते नेक्स्ट लूंबार्ट से एक लॉसकि कि first of its kind travel insurance यानि यात्रा करते वक्त आपको एक insurance मिलेगा उसकी first of its kind किसने किया है ये phone पे ने किया है तो ये domestic trip के उपर apply होगा तो ये phone पे है ये किसने flip card के flip card के flip card के स्वामितों के में है ये digital payment platform है ये जैसे कि आप bill वगरा भर सकते हो रिचार्ज कर सकते हो या किसी को पैसे अगर भेजने हैं तो वह भी का आप इसके तुरू कर सकते हैं आप एटिकेट बस टिकेट रेल टिकेट सब कुछ इसमें भर सकते हो और मतलब apply कर सकते हो उनके लिए टिकेट बुकिंग बगारा भी आपको कर सकते हो वासे तो इन्होंने किसके साथ किया है आएँसके साते के एक तो ईकाल सकता है जो वियुवा इसमीन आपने देख रहे हो तो जो नष्रास को भी टता है उनके इसमें तो फॉपर ओंटी प्रेवल इंसेर्थ कायं किया है ईए किसके ओपर होगा अपलई जो घरल प्रवच दोडिया के पूरे यानिकि इंडिया के पूरे एडिया में आपको है तो उसके थूम्स करते हो तो तो इसमें होगा जो ट्रेस्थ्ट्रेस्ट्रेवर एस्प्रियेंस को डिया जाएगा जो कभर रिस्क वगारा है जैसे कि मानलों दुरुगटना होगी तो इसमें शड़क रेल वायूज सारे जुड़ों सभी आतराओं से जुड़े हुए जो कि मों को ध्यान करक किया जाएगा अनुबह परदान किया जा सके तो यह पूरे साल के लिए इवारी इंस्वरेंस दे दिया जा हो उसके आपको पूरा साल अगर मालों कहीं कोई दुरुगटना वगरा हो जाती है तो इसमें आप क्या हो जाएगा इंस्वरेंस है उसके आपको जो चाहता होगी वह परदान करती जाएगी जो फोन पे है फोन पे का रिजिस्टर्ड डेडर्स कहा है मुंबही का सब्सक्राम ही और एमडी एजन्सी हों इसके भारगाव दास गुपता है तो चलिए नेक्स न्यूज की तरफ बढ़ते है नेक्स न्यूज के है रिसाइकल जो एक कंपनी है इसने पार्टनर्शिप की है यूएंडीपी के साथ और एच्छी सीबी के साथ किसके लिए प्ला जो की ऑपरेशनल है 28 cities में पूरे इंडिया में और जो की अभी और 50 cities में क्या करने वाला है जो 2020 में पूरे और जो भी 50 cities है उनको भी अभी लेने वाला है तो इससे क्या हो जाएंगे जो 50 प्ला सिटीज हो जाएंगे तो तकरीवन ये 80 के असपास की cities को कवर अप कर देगा 2020 खतम होते होते तो इसमें क्या क्या है इनकी partnership में एक recycle company है उन्होंने क्या किया है कि cloud application बनाई है mobile application बनाई है किसके लिए जो consumer से उनको aware किया जासके कि भी सफाई के related recycling से related तो उनको application और एक software डाउनलोड उन्होंने बनाया है ताकि जो project प्रित्वी है UNDP की और HCCB PL की साथ म उनको क्या करें है उसको और भी सायता मिल से कि लोगों की तरफ बहुत भी जाग रुखता हुसके कि जो used product है उनको recycle किया जा सकता है उनको एक तरह से अलग करके recycle किया जा सकता है तो इसका recycle के बारे में जान लेते हैं इसका क्या founder कौन है अब है देसपांडे इसकी co-founder क्या और वीरो ठीक है तो अभी you ndP के अद्मिस्टरेटर को ना है एंचिम स्टेनर है उन्डिप के अडिमिस्टरेटर और हैड़क इसका United States New York में चलिए next news की तरह बढ़ते हैं तो internet entrepreneur है entrepreneur क्या होता है एक उध्धमी होता है तो कौन है वह रंजीत सिंग रंजीत कुमार है उनको नासा का Distinguished Public Service Medal मिला है तो क्यों मिला है इनको एक Engineer है केरला से और Inter-Entrepreneur है कहां पर वेस्ट है यह वर्जिनिया यानि इनका जो ओफिस है यह नि जो बिजनस है वो कहा है वर्जिनिया में है तो उनको नासा के दोबारा जो जो इसका नासा डिस्टिंग्यूस्ट पब्लिक सर्विस मेडल तो इसको किसको मिला है यह रंजित कुमार को मिला है किसके लिए इसकी नासा को इनको इनको मिला था इनको नासा डिस्टिंग्यूस्ट पब्लिक सर्विस मेडल मिला है तो यह सबसे पहला आवार्ड इंडियन को किसको मिला था यह जो नासा का पब्लिक सर्विस मेडल है यह सबसे पहले इंडियन जिसको यह मिला था वो थे आर के चटी पंडित पती इनको कम मिला था 2002 में मिला था यह फस्ट इंडियन थे यह वार्ड जीतने वाले तो अभी एम में के जान बारे में जान लेते हैं एम में इनकी एक कंपनी है जो प्रेदरिक ब्रेडक ब्रिडन स्टर्न तो यह इनके इनके अद्मीन्स्टेटर है नेक्स्ट दिए और बढ़ते हैं जो एर फूर्स लें एक अर्पित नाम से एक ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम लांश किया है एक रज्क्यूप लांश किया है यह एर्बॉन पूच सकते हैं यह कोस्टन में एरफोर्स का कोस्टन है काफी इंपोर्टन को सने यह पूचा जा सकता है तो और पित क्या है एरबॉर्ण रेस्क्यू पॉर्ड फॉर जानी की हवा के थूरू किसी को अगर काफी लोगों को आइसोलेशन में रखा जाता है और उनको अगर मालो कोई अमर्जेंसी होगी तो एक जैसे दूसरे यह से ट्रांसफोर्ट भी क्या जा सकता है तो उसके लिए उनको आइसोलेट करना पड़ता है पूरी तरह से तो इसलिए एरफोर्स ने क्या बना है एक क्रिटिकल पेसेंट हैं इंफेक्स डिजिट क्या होती है कि जो छूने से या आपस में साथ में बैठने से फैलती हैं तो उन से बचाने के लिए एक अलग से एरपित नाम का एक डिवाइस बनाया है टेक्नलोजी बनाई है ट्रांस्पोर्टेशन के लिए जो यह हाइड एल करके जो होस्पिटल है जहां पे जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने बासन में आतम निरुपर भारत के बारे में कहा था कि भी आमें आतम निरुपर भारत की तरफ बढ़ना चीए और इनको इसको एंकरेज करना के चीए कि ज्यादा से ज्यादा आतम और यह सरेमें चेवकल लेकी युप शकते हैं कां साथ हजार में बना दिया और अबार से आने में साथ हलाग की प्रइस उनको पड़ जाती है तो इसकी प्यटिकटिकव बनाने का तो जो । जो एन पहाड़ों में होगे isolated area होगे या फिर जो remote places है नहीं दुर दराज के इलाके हैं उनको उन में से जो पेशेंट है critical patient है काफी emergency situation में है तो उनको वहां से rescue करके और health department में वहां के नजदीकी hospital जो बड़ा hospital जहां पर उसका हो सकता है वहां पर पहुंचाने के लिए यह बनाए गया है अर्पित जो सिस्टम है में ली तो एरफोर्स के बारे में जालने थे एरफोर्स का establishment हुआ था अक्टूबर 1932 को और करेंट में के chief of air staff को चल रहे है रगेश कुमार सिंग बदोरिया तो next news की तरफ पढ़ते है scientist ने डिस्कबर किया है कैपलर 160 स्टार है और उसका एक प्लैनेट है के कोई 456 जो कि किसके मिरर इमेज है अर्थ और सन किया है जिससे की वहाँ पे कैपलर 160 को कंपेर किया गया है सन से और अर्थ से कंपेर गया गया है कोई 456 को तो जो research publish किये गई है कॉन से जर्नल में astronomy and astroph physics एक जर्नल है तो उसमें एक टीम है साइंटिस्ट की किसके द्वारा लाट की गई है मैक्स प्लेंग के द्वारा मैक्स प्लेंग इस्टिट फॉर सोलर सिस्टम रिसर्च के एक साइंट टीम है उसने astronomy and astrophysics नाम की जर्नल प्रकासित की है यानि publish की है कि कहां पे गोटिंगन जर्मनी में तो उन्होंने डिसकवर किया है कि भी announcement कि हमने डिसकवर किया है प्लेंट इसका नाम है के ओई 456 और इसका एक स्टार है हो स्टार यानि जिसके तरह तरफ गूमता है कैपलर 160 तो यह नोने कैपलर स्पेस टेलिसकोप के थ्रू इसको खोजा है तो जो पेर है इस से एक सन की तरफ सन के चारा और अर्थ घूमती है वसी तरह ही जो के ओई 456.04 है यह गूमता है कि जो ग्रह है उसमें जो लाइफ है उसके एक्सपेटेंसी है कि भी वहां है वह सकता है वह यह प्लैनेट तो उसमें क्योंकि वहां पर तरल पानी के क्या मिलें अस्तित्व की स्थिति मिली है तो नेक्स्थ नियुज की तरह बठते हैं यह उत्राखंट से लेटेड है जो गैरिशन है वहां पर चंबोली इस डिस्टिक में उसको समर कैपिटल डिस्ट क्या गया है उत्राखंट की तो उत्राखंट के जो गवरनल है बेविरानी मोरी इन्होंने अपरो तो इसमें उत्राखंट के जो सबसे लार्जेस सिटी है देरादून उसको विंटर कैपिटल के विंटर कैपिटल बनी रहेगी वो और जो समर केपिटल वो कौन हो जाएगी तो इसमें उत्राखंट के उसके जो सेम है उन्होंने अनॉंसमेंट किया है कि जो गेरिशन है वो क्या हो जाएगी शमर केपिटल ओजाएगी उत्राखंट के में जाना लते हमें करंट अफेर्स के साथ चाथ जो स्ट्राटिक नूस है उसके बारं में भी हमें पता होना चाहे है कि वहाँ परन से नेशनल पार्क बगज़ा है या फिर ओर भी कोई जो जैसे कि उनाइट यो वह होता है कि हिस्टॉरिकल साइट होती है जैसे कि आयमंताबाद हो गया तो इस तरह से जो में तो इसमें किया है, जो Corbett National Park है, राजाजी National Park है, विल्ले ओ फेल फिलावर नेशनल पार्क है, नंदा देवी National Park है, गंगोतरी नेशनल पार्क है, गोविनदा, परिशु पसु विहार नेशनल पार्क है और सेंचुरी है, तो यह सारी national park और सेंचुरी का आपके बारे में की उमर में तो यह जो 2000 से लेकर के 2004 तक जो यूनीन वाटर रिशॉर्स मिनिस्टर रहे हैं अर्जुन चरण से ठी उनका अपना जो कि कुछ समय से बिमार चल रहे थे तो एक प्राइविट हॉस्पिटल में भूवनेशुर मीन का दिहान तो गया यह आठ टाइम पे रह चुके लोग सब्सक्राइब कर लिए तो अगर आप चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी चैनल को बेल आइकन को हीट कर लीजी ताकि आपको चैनल से जुड़ी हुई सारी लेक्टर्स को इप्टेट्स सबसे पहले रहे तेंक यू थैंक यू वरी मुच